वाहे गुरू वाहे गुरू जतेदार करके भी जाने जान्दा है बाबा जीनु संगत वच वेटे वेख के बड़ी काली नाडाप जी पास पुझे ते गुर्मत दी विचार जो चल रही सी उसनों ती इरिजनाल सुननन दी था आउंदे ही चल रही विचार नू रोकनडी जोर दी वाईगुरू जी का खाल सा वाईगुरू जी की फते बुलाई बाबा जी ते सारी संगत दा त्यान उद्र हो गया सारीया ने फते दा उत्तर दता जतेदार करतार सिंग ने चल रही गुर्मत दी विचार नो सुनन लई पो राजना भी जेरा ना कीता ते बाबा जी नो आखन लगे के बाबा जी मैं तो हटे पास एक शिकायत लागी आया है बाबा जी ने अपने सेहन शील सुबा अंसार आखिया के दसो जतेदार जी की शिकायत ले आए हो करतार सिंग ने केहा के बाबा जी आज जो शाम दा चार तूं पांच बजे दा सिमरन सी उस वेच बलवान सिंग नाओंदे प्रेमी ने सिमरन नी कीता बाबा जी ने सुबा अवक उतर दिता के तुसी उसनों बेंती कर देनी सी के बाहर को मन फिरन दी था संगत वेच बैठके सिमरन करो क्योंके आपां सारे आदा ही फरज बन दा है के आपां सारे संगती रूप वेच नाम बाणी कथा कीरतंदा लाहा प्रापत करन आए हां करांदे का मकार वी शडे ने जे फिर भी आपां संगत वेच बैठके लाहा प्रापत ना कीता तेल वरती ता फिर लोग गय ओपर लोग को आयो वाली गाल ही है ना करतार संग ने उतर दता बाबाजी बलवांत संग बारनी को मदा सी ओता संगत वेची बैठा सी ते अखां खोल के एदर उदर वेखदा रहा बाबाजी क्यान लगे के जेतार जी तुसी किते साओ करतार संग ने उतर दता कि मैं भी संगत वेच बैठा सिम्रन का रहा सी बाबा जी थोड़ा मुस्कराए ते जथेदार करतार संग नो मखादव करके क्यान लगे जथेदार जी जे बलवांत संग ने सिम्रन नहीं कीता ता सिम्रन ता तुसी भी नहीं कीता करतार संग ने एकदम उत्वर दता बाबा जी मैं ता सारा समा सिम्रन वेच बैठा रहां ते सिम्रन करदा भी रहां तथ बाबाजी ने मूडवा पुछे आ कि जे तुसी सिम्रन कर दे सी तहा नूके में पता लगा कि बलवांत संग सिम्रन नी करता थे ओ एदर उदर वेखदा है। करतार सिंग ने उतर दता कि मैं जी चंगी तरह उसनों वेखदा रहा है वो बहुता समा इदर उदर ही वेखदा रहा है बाबा जी मुस्कराय दे कैन लगे करतार सिंग तुसी बैठे पावे संगत वच ही सी पर सेमर न तुसी दुवाने ने की था जे बलवांत सिंग दूसरे हैं वल चाकदा रहा ता तुसी बलवांत सिंग वल वेख दे रहे बलवांत सिंग वेज ते तेरे वेज फरक की है ओ भी बाहर मुखी मिरती है दिन एदर उदर तकदा रहा तुसी योदी वल वेख दे रहे तो हाटी दोहां दी बिरती बाहर मुखी रही है गुरू दारता मान दी हाजरी परवान हुन दी है बाबा जिदा ये बचन सुनके जतेदार हो रही था चुप कर गए ते मान वेच श्रमिंदगी मैसूस की थी कि आया था मैं बलवांत संग दी शिकायत लाय के सी पर फास मैं आप गया है बाबा जिने करतार सिंग अते बैठी सारी संगत नू संबोधन करकी के हा के जदों भी संगत विच बैठना होवे एक दुजेवल वेखन दी द्रिश्टी दा त्या करना चाईदा है अते हमेशा सिमरन, कीर्तन, कथा विच अखा मीट के गुर्मुखी चौंकडे मार के बैठना योग है बिरती नू बाहर मुखी होन तों संकोज के रखना चाईदा है पावे सारे इंदरे मन देखन डाउन विच आपो आपना इसा पहुंदे हा पर सब तों वधीक बाहर मुखी बिरती अखा नहीं होन दी है जो असी अखा नण वेख दे हाँ उसदा आक्स साटे अंतश करन दे पर्त ते उक्रिया जान दा है ते ओ उक्रिया आक्स मोड मोड माननू ओस पासिवल प्रेरदा है जो के मनोखने अखा राही वेख्या हुंदा है वेख वेख के अखा कदी भी राजदिया नहीं सकों होर वेखन दी लालसा वद दी है पाईसा पाई गुर्दास जीदा अटल फैंसला है अखी वेखना रजिया बावरंग तमाशे उस्तत निंदा कान सुन रोवन तैहा से साथी जीवना रजिया करप होग बिला से नाक ना रजजा वासला दरुगांत सुबा से राजना कोई जीवेया कूडे प्रवा से पीर मुरीदा पिर हड़ी सच्ची रह रा से संगत विच ए वेखन दी सोच शड़के के फलाना किदर वेखदा है किस तरह बैठा है ते होर किन्तु शड़के बिरतीनों अंतरमुखी करके नाम नल जुड़ना चाहिए ताद ही पूरा लाहा है जे एक प्राणी आपना लाहा गवारहा है तुसीता ना अपने समेनों जाई गवावो जे एक गलती करदा है ता तुसीता ना करो जे असी भी ओहो कोज ही करिये जो दूसरा करदा है फिर साध्ये वेच ते ओस वेच की फर्क होया जेहे ओ ते अस तैसे यसी जदों आपा संगत वेच सिमर करन लई बैठिये जो नाम ब्यास लई जुडिये ता जो आपा वाहे गुर्मांतर दी तुनी अंदर उजारन कर दे हा उसनु आपनी सूक्षम बिर्तीनल सुनुना चाहिए तोन मैं त्यान त्यान मैं जानेया गुर्मक अकत कहाणी तन गुरु नानक देव सहव जीने रामकली राग विच साड़े ले ये हुकम कीता है तोन मैं त्यान त्यान मैं जानेया गुर्मक अकत कहाणी सो जदों आपा कीर्तन जहां कथा सरवन करिए कीर्तनियां जो गुर्बाणी दा कीर्तन करदा है जहां कथा वाचक जो गुर्मत विचार दे रहा हुंदा है साध्डा त्यान गुर्बाणी दे कीर्तन जहां गुर्बाणी विच हुना चाहिए जदों आपा सुनन वाली बिरती बनाल मांगे फिर सुनन लाग गय सहज त्यान नानक पागता सदा विगास सुनन दूख पाव का नास दी खेड खेड़ी जावेगी सुनन नाल ही खिंडाव वाली बिरती विच एकागरता होंदी है सो हमेशा त्यान रखना चाहिदा है कि आपा थोड़े समय विच्चों बहुत आलाहा प्राफ्त करिये बाबा जी ने अखीर विच फ्रमाया कि आपानू बाबा फ्रीद जी दा उपदेश आपने हिर्दे विच तार्न करना चाहिदा है फ्रीदा जे तुं अकल लतीफ काले लेक न लेक आपन डे गिरिवान में सिर नीमा कर देख जो कमी दूसरे विच असी वेख रहे हां कि ते साड़े विच भी एहो जही उनता था नहीं जे इस तरह असी आपने हिर्दे विच अउगणा दी पड़ चोड करांगे ता समा पाके साड़ा अउगणा तोंशुटकारा हो जावेगा ते हिर्दे विच गुण आवसंगे दूसरे दे अउगण वेखन दी थां सानू तान गुरु नानक देवसे पात्षाजी दे एस हुकमनू सानमुक राख के इस बरती देतार नी बढ़ना चाहिदा है कि साज करीजा गुणा केरी शोड अवगण चलिया पहरे पटंबर कर अडंबर आपना पिडम लिया जित है जाए बही है पला कही है चोल अम्रत पीजा गुणा का होवे बासला कडवास लई